श्रीमान जी नमस्ते।
नमस्ते सर।
आपका पूरा नाम क्या है साहब?
मेरा नाम सुंदरपाल यादव है।
एक बुजुर्ग व्यक्ति के मोटरसाइकिल ऊपर थप्पड़ लगा दिया गया, तो वो अगर आपको पता हो गांव का मामला है तो क्या मामला था वो?
नहीं, ये बिल्कुल जो कुछ दबंग प्रवृत्ति के लोग हैं, जो हमारे गांव से जो प्रत्याशी है वो उसका लेफ्ट हैंड है। वो पहले भी अनर्गल बातें करता है, थोड़ा बदमाश प्रवृत्ति का लड़का है। तो वो जो बुजुर्ग आदमी, वो इतना सीधा सरल स्वभाव का आदमी था, तो वो बस जा रहे थे तो आपस में छोटी मोटी वो अब चर्चा कर रहे थे, उस बुजुर्ग को उसके साथ।
हम्म। तो उसमें कुछ शिकायत दर्ज भी करवाई है बुजुर्गों ने?
नहीं, वो एक्चुअल में गांव बस्ती का मामला था। उनके जिनके साथ ये घटना घटी, उनके उस एक दिन बाद कुआ पूजन का प्रोग्राम था, तो इस वजह से उन्होंने इस मामले को ज़्यादा वो नहीं किया।
हम्म। अभी बात कर लेते हैं, आज के आपके गांव के चौपाल कार्यक्रम था मंजीत का, तो हमने भी कवर किया है, काफ़ी भीड़ थी, तो वो दिखावटी भीड़ थी, वोट ही मिलेंगे आपके गांव से?
अजी भीड़ नहीं है, दिखावटी नहीं है, बिल्कुल बहुत ज़बरदस्त भीड़ थी वो तो।
हम्म।
ये हमारे गांव से जो ये प्रत्याशी है मेरे गांव से ललित, ये 2018 के चुनाव लड़े थे इसने।
हम्म।
तो उस समय मैं सरपंच था, वर्तमान सरपंच, और समाज का अध्यक्ष था मैं, यादव महासभा मुंडावर का।
हम्म। हम्म।
उस समय इसी चौपाल पे खड़े होकर इनके परिवारजनों ने, इन्होंने ये कहा था कि हम छोटे चुनाव, पंचायती चुनाव नहीं लड़ेंगे।
हम्म।
नवंबर 18 में चुनाव थे, विधानसभा के चुनाव थे, और चुनाव फिर ये हार गए थे।
हम्म।
मैंने इनकी जी जान से मदद करी थी।
हम्म।
तो आप चाहे मीडिया के माध्यम से देख लेना, जो इसकी रैली थी तो उसके ऊपर सिर्फ मैं ही एक नेता था इसके साथ, बगल में जो मैं खड़ा था पीली जैकेट पहन के।
हम्म।
तो मैंने तो पूरी जी जान से, ताकत से इनकी मदद की। फिर वो अपने धर्म से हट गए कि उसी जो बाबा भूमिया पे खड़े होके जनवरी 2015 में सरपंची के उसी दौरान तीन महीने बाद, दो महीने बाद चुनाव थे।
हम्म। हम्म।
उन्होंने मेरे ही खिलाफ, मेरी पत्नी चुनाव लड़ रही थी, उन्होंने अपनी माताजी को चुनाव में खड़ा कर दिया।
हम्म।
वो तो मात्र 36 वोटों से वो चुनाव जीत गए, जिसमें मैं फौलादपुर गांव से भी 17 वोटों से जीता, जो हमारा मूल हेडक्वार्टर है, जिसमें 3000 मत हैं।
हम्म। हम्म।
और एक इसरी सिंहपुरा गांव है, उससे भी मैं जीता था छप्पन वोटों से।
हम्म।
हमारी एक नज़दीकी बावड़ी की ढाणी है, सिर्फ उस एक गांव से आ रहा था, दो गांव से तो मैं तब भी जीता था।
अभी क्या माहौल रहेगा आपके गांव में अगर अपन वोटों की बात करें तो?
देखो, हमारे गांव में भाई मंजीत चौधरी, उनके काम को और उसके विकास को देखते हुए आप गए थे, आपने देखा होगा पूरे रास्ते से आपने कहीं कोई पानी, ये सारी then Dharmpal जी की और मंजीत भाई की देन है।
हम्म।
कहीं आज से 2015 से पूर्व आप देखते तो बहुत बुरा हाल था गांव का, बीचों बीच निकला नहीं जाता था।
लोगों का कहना है कि मंजीत जो अभी भी वर्तमान विधायक है, चार साल दिखाई नहीं दिया, अभी दिखाई दिया है।
तो एक बात बताओ, हमारी इकसठ ग्राम पंचायत है मुंडावर विधानसभा में, आप इकसठ ग्राम पंचायतों में बजट दे रहे हैं बराबर, जो कोई पक्षपात नहीं कर रहा, तो क्या बिना जा जाके बजट दे दिया किसी व्यक्ति ने?
हम्म। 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 हम्म।
आपने बुलाया होगा, पंचायत में सम्मान भी किया होगा, गए भी होंगे, तभी तो बजट दिया होगा।
हम्म। हम्म।
ब्याह शादियों में भी गए। हाँ, उनको थोड़ा सा एक चीज़ का नुकसान है, वो इस चीज़ का है कि दो साल जो कोविड के दो साल गए, उस सब के लिए वो तो केंद्र की मोदी जी की वो थी कि भाई गाइडलाइन थी कि आप घर रहें और सुरक्षित रहें।
हम्म। हम्म।
तो वो जो दो साल का समय था तो लोगों ने उस चीज़ को, विरोधियों ने उसको भुनाने की कोशिश की।
हम्म।
बाकी वो शुरुआत में थी ये चीज़ें, बाकी अब कोई चीज़ें नहीं है। सबको पता जब सब ग्राम पंचायतों में जाके बजट दिया है तो बिना जाए तो बजट देगा थोड़ी।
हम्म।
भाई सबके ब्याहों में भी गए, शादियों में भी गए, अच्छे में भी गए, बुरे
श्रीमान जी, आपके गांव से ललित यादव हैं, तो आपके गांव से प्रत्याशी हैं कांग्रेस के, तो आपके गांव का है, समाज का है, सुबह शाम मिलते होंगे, तो आपका मन नहीं करता कि उनके साथ उनकी मदद की जाए?
नहीं, मेरे गांव का है, मेरे समाज का है, पर उन्होंने समाज कहीं छोड़ा ही नहीं। समाज पिछली बार जब मेरी मदद ली थी तो यही कह के लिए थे कि हम पंचायत के चुनाव नहीं लड़ेंगे। सरपंची के चुनाव के बाद उन्होंने एक प्रत्याशी, कांग्रेस के प्रत्याशी को टिकट दिलाई और चारों परिवार के, उनके भाई ललित, विद्यासागर सरपंच, उनका पूरा परिवार मेरे खिलाफ चुनाव लड़े हैं पंचायती चुनाव में।
पंचायती चुनाव।
उस चुनाव में मैंने उनको तीन सौ छियासठ मतों से हराया है। तो मैं तो धरातल से जुड़ा हुआ आदमी हूँ और मैं तो जब 36 मतों से मेरा बैक टू बैक चुनाव है, मात्र 36 वोटों से मैं हारता हूँ और फिर एक साल बाद पंचायत समिति के चुनाव होते हैं, फिर मैं उनको साढ़े तीन सौ मतों से हराता हूँ। तो इसका मतलब उनकी ज़्यादा खामियां हैं। उनको जब ये चीज़ें थी तो उनको फार्म भी उस समय सरपंच के दो ही थे, उनको क्विट कर लेना चाहिए था वो फार्म, तीसरा नोटा ही था। जब आप एक चुनाव, आप लेवल बड़ा लेवल के चुनाव लड़ रहे हो विधानसभा का, तो आपको ये पंचायत के चुनाव नहीं लड़ना चाहिए था। तो ये जो इसको नुकसान है वो सबसे खतरनाक ही है। वो समाज का, भाई का, किसी परिवार का, गांव बस्ती का क्या हुआ भाई? गांव की चौपाल पे बाबा भोमिया देव देवतुल्य होता है। देव देवता के स्थान पे खड़े होकर ये बोलना कि हम पंचायत के चुनाव नहीं लड़ेंगे, ना ही हम इंटरफेयर करेंगे। और यही नहीं, उन्होंने सिरियाणी में इंटरफेयर उन्होंने किया। शाहजहाँपुर से आठ सरपंच चुनाव लड़ रहे थे, नौ सरपंच, एक व्यक्ति का मदद की। गादवास में चार लोग लड़ रहे थे, एक की मदद की थी। करनी कोट में एक सरपंच की मदद की। हर पंचायती चुनाव में उन्होंने आ, मतलब छींटाकशी करी है, भेदभाव किया है, लोगों की एक के साथ मद, एक की मदद और एक का बुरा किया है। तो मैं अपने खुद के विवेक से मानता हूँ कि जो आदमी विधानसभा लेवल का आदमी है उसको पंचायती चुनाव में, छोटे चुनाव में इंटरफेयर नहीं करना चाहिए था।
धन्यवाद सरपंच साहब।